गुड मॉर्निंग बच्चों। आज का जो हमारा टॉपिक है प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलने के लिए हमें करना क्या होता है। देखिए, प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलने के लिए हमको संख्या में सौ से भाग दे करके हल करते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक प्रश्न दिया गया है टेन प्रतिशत। टेन प्रतिशत को आपने क्या करना है, प्रतिशत का आप चिन्ह हटा देंगे और प्रतिशत का चिन्ह हटाने पर आपको क्या मिलेगा, अपॉन हंड्रेड। जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो यह एक भिन्न बदल जाती है, इसको एक फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं। इसी प्रकार से कुछ और प्रश्न दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है चालीस प्रतिशत, तो आपको क्या करना है, चालीस प्रतिशत को सॉल्व करने के लिए आपको करना है चालीस बटे सौ। अब इसको आपने जब हल किया तो आपका हो गया फोर अपॉन टेन। और इसको अभी आप और सरल करना चाहते हैं तो आप सरल कर सकते हैं। यहाँ पर तो यहाँ पर आपका मान निकल के आएगा टू अपॉन फाइव। नेक्स्ट है सिक्सटीन परसेंट, यानी कि साठ प्रतिशत। तो प्रतिशत का आपने चिन्ह हटाना था, आपने चिन्ह हटा दिया, आपको यहाँ पर मिलता है सिक्सटीन अपॉन हंड्रेड। और सिक्सटीन अपॉन हंड्रेड में आपका क्या होगा, सिक्स अपॉन टेन। इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको जब सॉल्व करने पर कितना मान प्राप्त होगा, थ्री अपॉन फाइव। इसी प्रकार अगला प्रश्न है thirty five percent. Thirty five percent में आपको सेम वही प्रोसीजर अपनाना है। थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड, इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आपने थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड को सॉल्व करना है। आपने थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड को सॉल्व किया तो फाइव से डिवाइड कर दिया, फाइव सेवन या थर्टी फाइव और फाइव टू या टेन, तो सेवन अपॉन ट्वेंटी, ये हमारा क्या आया, पैंतीस प्रतिशत का भिन्न रूप, यानी साधारण भिन्न में बदला गया तो पैंतीस प्रतिशत का मान सात बटे बीस के रूप में आया। अब अगला है eight point two five percent, इसको आपको सॉल्व करना है तो हमें यहाँ पर क्या वैल्यू मिलती है, eight point two five upon hundred. अब हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो हमें करना क्या है, यहाँ पर इसका पॉइंट हटाना पड़ेगा। हमें ऊपर के दो अंकों से पहले जो दशमलव लगा है पहले उस दशमलव को हटाएंगे। तो दशमलव को हटाने के लिए हमें नीचे दो शून्य बढ़ाने पड़ेंगे। अब हमारे पास संख्या आती है eight hundred twenty five upon ten thousand और इसको आपको सॉल्व करना है। तो आप इसको पच्चीस से डिवाइड कर दीजिए। तो ट्वेंटी फाइव से अगर डिवाइड करते हैं कितना आंसर आता है, आपने इसको ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया, हमने ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया तो एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को जब ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करते हैं तो आता है आपका थर्टी थ्री अपॉन और टेन थाउजेंड को डिवाइड किया फोर हंड्रेड, तो ये आपका हो गया thirty three upon four hundred और ये आपका डिवाइड नहीं होगा। तो ये क्या है, एट पॉइंट टू फाइव का, एट पॉइंट टू फाइव परसेंट का भिन्न रूप, सरल भिन्न। ऐसे ही आपका अंतिम जो प्रश्न है eighteen point two, eighteen point two को आपको क्या करना है, दशमलव में चेंज करना है। तो यहाँ पे हमने इसका पॉइंट हटा दिया और जब हमने पॉइंट हटाया तो आपका एक शून्य और बढ़ गया। जब आपका एक शून्य बढ़ता है जब आपने 182 अपॉन वन थाउज़ेंड को सॉल्व किया तो हमें यहाँ पे मिलता है आंसर टू से डिवाइड करने पर ऊपर आया 91 और नीचे आया 500। तो हमारा जो फ्रैक्शन है यानी भिन्न है 91 अपॉन फाइव हंड्रेड। तो ये आपका था 18.2 परसेंट का फ्रैक्शन पार्ट जो आपने निकाला वो कितना निकल के आया 91 अपॉन फाइव हंड्रेड। अब हम यहाँ पर इसके विपरीत काम करते हैं। इसमें विपरीत में क्या लिखा है, किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए भिन्न के अंश तथा हर में ऐसी संख्या से गुणा करते हैं कि हर का मान सौ हो जाए। भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए भिन्न के अंश तथा हर में ऐसी संख्या से गुणा करते हैं कि हर का मान सौ हो जाए और हर सौ होने पर अंश की संख्या को प्रतिशत में लिख देते हैं। उदाहरण के लिए हमारे सामने लिखा है सिक्स अपॉन हंड्रेड, अंश है छः और हर है दस, तो दस को हमें सौ बनाना है तो हमें टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। क्योंकि हम अंश और हर दोनों में टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपका आएगा सिक्सटी और ये हो जाएगा हंड्रेड, और इस हंड्रेड को आपने हटा दिया, इसकी जगह लगा दिया आपने सिक्सटी परसेंट। तो ये था हमारा एक एग्जाम्पल। तो आपको करना क्या है, जो अंश है वो तो सेम रहना था, अंश हर को हंड्रेड में चेंज करना है। अब हमारे सामने एक संख्या दी गई है वन अपॉन फाइव, एक भिन्न दी गई है, इसको हमें क्या करना है, कन्वर्ट करना है हंड्रेड में। तो फाइव को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो हंड्रेड आता है। फाइव को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई किया, आंसर आया हमारा ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, और ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड को आप लिख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट। इसी प्रकार three upon four, three upon four में भी हमें क्या करना है, फोर को हंड्रेड में कन्वर्ट करना है, तो हमने क्या किया, फोर को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। जब हमने फोर को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ आपका हो गया हंड्रेड, और ट्वेंटी फाइव से जब अंश में मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया सेवेंटी फाइव। तो ये था तरीका हमारा सात दशमलव को, सॉरी, भिन्न को प्रतिशत में बदलना। इससे पहले आपने पढ़ा था प्रतिशत को भिन्न में बदलना, ये एक दूसरे की विपरीत प्रक्रियाएं हैं। इनमें देखिए कुछ प्रश्न दिए गए हैं, जैसे सात बटे पच्चीस, तो यहाँ पे क्या करना था आपको, चार से गुणा किया अट्ठाईस हो गया, ये मान निकल के आया अट्ठाईस प्रतिशत। नौ बटे बीस, यहाँ पाँच से गुणा किया, नौ पंजे पैंतालीस और ये सौ हो गया, तो मान निकल के आया पैंतालीस प्रतिशत। चार बटे पचास, यानी चार बटे पचास का मतलब आठ बटे सौ, दो से गुणा किया, ये हो गया हमारा आठ प्रतिशत। तो इस तरह से हमारा एक दोनों प्रश्न आपके कंप्लीट हो गए। पहला था हमारा प्रतिशत को साधारण में भिन्न में बदलना, दूसरा था भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए। दोनों की आपको प्रोसीजर बता दी गई। जब आपको प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलना था तो प्रतिशत चिन्ह की जगह बटे सौ कर दिया और सरल करने पर हमें क्या प्राप्त हुआ, एक भिन्न प्राप्त हुई। चूँकि जब हमें भिन्न को प्रतिशत में बदलना था तो हमने क्या किया, हर को सौ में बदला, और जब हर आपका सौ में बदल गया तो बाकी जो बचा हुआ भाग प्रतिशत के रूप में लिख दिया जाएगा। ये हमारे थे आज के क्वेश्चन।